दोस्तों, आप अपने WordPress वेबसाइट में ads.txt की फ़ाइल कैसे अपलोड कर सकते हैं अपने root डायरेक्टरी में या कि सी पैनल वाले फोल्डर में, ठीक है। तो आपको सी पैनल वाले फोल्डर में लॉगिन करना है, फिर public underscore H T M L में से ओपन करना है फोल्डर को। अब यहाँ पे ads.txt, या तो आप file name ads.txt की नई फाइल बनाइए जहाँ पे आपके एड्स के कोड होंगे, जो पब्लिशर आईडी रहती है गूगल एडसेंस की, ये, ठीक है। या तो आप यहाँ से फाइल अपलोड करने के बाद नोटिफिकेशन आता है आपको गूगल एडसेंस पे, तो यहाँ से download करना है, अपलोड करना है, यहाँ से उस फाइल को सेलेक्ट करना है कि जहाँ पे भी आपके लोकेशन में होगा। Download करने के बाद तो सेलेक्ट करके अपलोड कर देंगे, तो यहाँ पे वो फाइल आ जाएगी जैसे यहाँ पे है। तो बस यही था इस वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।